हेलो डियर स्टूडेंट तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कक्षा सातवीं छत्तीसगढ़ में। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि Trimasik आकलन चल रहे हैं तो इसमें आपको प्रोजेक्ट वर्क भी मिला है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको Trimasik आकलन 2022 सातवीं का जो अंग्रेजी का जो आपको प्रोजेक्ट वर्क मिला है 20 नंबर का, तो उसके हम आपको आंसर्स बताएंगे। सभी सब्जेक्ट के आंसर्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ में हम आपको Trimasik आकलन में जो भी क्वेश्चंस आने वाले हैं वो भी बताएंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो देखिए सभी का जो है पीडीएफ का लिंक और वीडियो का लिंक, सभी सब्जेक्ट के प्रोजेक्ट वर्क का आंसर है जो सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप पहले समझ लें कि आपको प्रोजेक्ट कैसे बनाना है, उसके बाद आप जाके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, ये आपका 10 नंबर के लिए है, make a poster topic uses of trees. तो ये आपका 10 नंबर का, इसमें आपको एक ड्राइंग बनानी है, प्लेन पेपर लेना है आपको, उसके ऊपर ड्राइंग बनानी है यूजेस ऑफ ट्रीज़, यानी कि ट्रीज़ के क्या क्या यूजेस होते हैं। तो हम आपको दिखा देते हैं कि आप कैसे बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो इम्पोर्टेंस ऑफ ट्रीज़ लिखा हुआ है, इसके लिए आप इसकी जगह आप यूजेस ऑफ ट्रीज़ लिख सकते हैं और आप एक पेड़ बना सकते हैं और जो भी पॉइंट इसके अंदर लिखे हुए हैं ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं कि इनका जो है क्या क्या यूजेस होता है, ठीक है। तो देखिए प्रोवाइड मेडिसिन, मेडिसिन बनाने के लिए cools our house, add oxygen, prevent flooding, reduce erosion, remove carbon dioxide, provides fruits. तो आप ये सारी जो है चीज़ें इसके अंदर लिख सकते हैं। ऐसे ही आप बना सकते हैं, तीन चार यूजेस ट्रीज़ के लिख सकते हैं, ठीक है, एक ट्री बना के। उसके बाद देखिए सेकंड क्वेश्चन देख लीजिए, ये भी आपका 10 नंबर का है। इसमें क्या लिखना है आपको, find out some birds, animals and insect in your locality and write their names in Hindi and English. तो देखिए जो भी आ-, आपके आसपास बर्ड्स, बर्ड्स, इंसेक्ट और एनिमल्स पाए जाते हैं तो उनके आपको नाम लिखने हैं हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। तो सबसे पहले आप बर्ड्स हेडिंग डालेंगे, बर्ड्स नेम। तो उसके बाद देखिए पिकॉक, तो इस पिकॉक को हिंदी में कहते हैं मोर, तो आपको ऐसे ही ये प्रोजेक्ट लिखना है। तो देखिए सेकंड हो गया पैरट, पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। तो आपको इनके साथ में इंग्लिश भी लिखनी है और हिंदी में भी लिखनी है, जब भी आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। थर्ड में देख लीजिए पीजन, कबूतर। फोर्थ में कोयल आ जाएगा, फिफ्थ में आपका आ जाएगा स्पैरो यानी कि गोरैया, चिड़िया, चिड़िया जिसे कहते हैं, ठीक है। तो आपको ऐसे लिखना है, आप इस प्रोजेक्ट को कलरफुल शीट के ऊपर भी लिख सकते हैं या फिर कॉपी में भी लिख के जो है चेक करा सकते हैं अपने टीचर्स को। उसके बाद एनिमल्स नेम भी लिखने हैं, यानी कि जो भी आपके आसपास पाए जाते हैं, जो भी छत्तीसगढ़ में पाए जाते हैं वही लिखने हैं। तो वाइल्ड बफेलो, जंगली भैंसा, ठीक है। उसके बाद second cow, goat, horse, camel, इस इनके अलावा आप और भी लिख सकते हैं जो भी आपके आसपास पाए जाते हैं। तो कम से कम आपको पाँच पाँच तो लिखने ही है, तभी आपको 10 नंबर मिलेंगे, 5 से ज़्यादा भी लिख सकते हैं आप। तो देखिए इंसेक्ट नेम, तो इंसेक्ट में आपको लिख देना है बटरफ्लाई, तितली, स्पाइडर, मकड़ी, मॉस्किटो, मच्छर, आंट, चींटी, अर्थवॉर्म, केचुआ। तो यहाँ पे बर्ड्स नेम, एनिमल्स नेम और इंसेक्ट नेम हो चुके हैं। तो स्टूडेंट ये था आपका क्लास सेवन्थ का इंग्लिश के प्रोजेक्ट के आंसर्स, और सभी सब्जेक्ट के आंसर्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
और सभी सब्जेक्ट के प्रोजेक्ट आंसर्स का वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाके भी चेक कर सकते हो। और साथ में हमें कमेंट करके भी बताएं कि आपको सबसे पहले किस सब्जेक्ट के जो है प्रोजेक्ट आंसर या फिर पेपर की वीडियो चाहिए, ताकि हम जल्दी से जल्दी उसी सब्जेक्ट के आंसर्स की वीडियो अपलोड कर सकें। Thanks for watching.